गर्मियों में मिलने वाला पका आम तो बेहद स्वादिश्ट होता ही है लेकिन कच्चा आम भी कई और सधी अगुणों से भरपूर होता है जिसकी वाज़े से लोग गर्मियों में इसको खाना पसंद करते हैं कच्चे आम में कई पोर्शक्तत तो पाय जाते हैं जो हमारे स्वास्थे के लिए बहुत ही लावदाइक होते हैं करसी विग्यान के इंदर नियामदपूर में पिछले 20 वर्शों से तैनात ग्रह विग्यान की एक्सपर्ट डॉक्टर विद्या गुप्ता ने बताया कि कच्चे आम में विटामिन A, विटामिन C, विटामिन E, कैलसियम, फास्फोरस, आइरन, जिंक, फाइवर, कॉपर, प वो सकता तो प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं, जिसके वजह से ये कई तरह कि बीमारियों से हमको दूर रखता है, इतना ही नहीं कच्चे आम पेट के लिए भी फाईदे मन्द होता है, ये कप्ज की समस्या से राहत दिलाता है, ये पाचंतंत्र को मजबूत करता है, प कच्याम में पाए जाने वाले विटामिन A की वजह से यांखों की रोशनी को बढ़ाता है। आंखें स्वस्त रहती हैं, कच्याम में एंटी डाइबिटिक की गुण पाए जाते हैं, जिसकी वजह से ये खून में सरकरा के इस्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है। साहयापुर से लोकल 18 के लिए सिमरंजी सिंग की रिपोर्ट तो कच्याम में विटामीन C के साथ साथ इसमें विटामीन A और B भी पाया जाता है। साथी इसमें जिंग, काईरन, कुटेसियम, मैगनीसियम ये सभी पोशक तत्तु भी बहुत अच्छी मातरा में पाया जाते हैं, जो हमारे शरीर के लिए आवशक होते हैं। चुंकि कच्याम खटा होता है, तो हम इसका तरह तरह से सेवन कर सकते हैं। कच्याम को इस्तेमाल करने से हमें बहुत सारी शारिरिक समस्याओं में भी फाइदा होता है। विसेज कर ये लू से हमें बचाता है और गर्मी नहीं लगने देता है साथी इससे हमें विटामिन C की भी पूर्ती होती है और फाइबर होने के साथ साथ हमारे पेट के लिए भी फाइदे मंद होता है तो कच्चे आम का गर्मी के मौसम में सेवन अवस्य करना चाहिए क्योंकि हमारे लिए बहुत ही अच्छा होता है पाइदे मंद होता है